Hey guys, welcome to success Dilip. मैं दिलीप कुमार, स्वागत है आपका इस वीडियो में। तो दोस्तों एक नई वैकेंसीज लेकर आ गया हूं आप सभी कैंडिडेट के लिए, जो कि वैकेंसी रिलीज की गई है एयर इंडिया की तरफ से। जी हाँ दोस्तों, एयरपोर्ट सर्विस की तरफ से आप सभी कैंडिडेट के लिए सरकारी नौकरी की ज़बरदस्त वैकेंसी रिलीज़ की गई है और इस पोस्ट के लिए ऑल इंडिया के कैंडिडेट पार्टिसिपेट कर सकते हैं, यानी कि इंडिया के जो भी कैंडिडेट हैं आप एलिजिबल हैं इस फॉर्म को अप्लाई करने के लिए, चाहे आप ITI पास आउट हो, Diploma हो या फिर डिग्री हो। एंड यहाँ पर कुछ पोस्ट जो है वो टेंथ पास के लिए भी निकाली गई है। अगर आप कोई टेंथ पास वाले वीडियोज़ को देख रहे हैं या फिर ट्वेल्थ पास वाले वीडियोज़ को देख रहे हैं तो वीडियोज़ को पूरा कंटिन्यू कीजिएगा, क्योंकि आप सभी कैंडिडेट के लिए भी वैकेंसीज यहाँ पर रिलीज़ की गई है। वैकेंसीज के साथ साथ सैलरी से भी डिस्कस, क्या एलिजिबिलिटी कंडीशन होगी, किस टाइप की जॉब होती है, एयर इंडिया में कहाँ पर आपकी जॉब लगेगी, क्या पोस्ट रहेगी और क्या आपको काम करना पड़ेगा, सब कुछ विद डिटेल के जरिए आपको मैं बताऊंगा। तो वीडियोस को पूरा देखिएगा ताकि आपकी कोई भी डाउट यहाँ पर ना रह पाए। तो चलिए वीडियोस को स्टार्ट करते हैं। आगे बढ़ने से पहले जितने भी ITI, Diploma और डिग्रीज स्टूडेंट है, वीडियोज़ के नीचे आप अपना कमेंट करके अपना ट्रेड ज़रूर बताइएगा, आपका ट्रेड और ब्रांच कौन सा है और आप किस डिपार्टमेंट में जॉब पाना चाहते हैं, उसकी अपडेट पाना चाहते हैं। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं। सो गाइस, जो वैकेंसी रिलीज़ की गई है ये आपका वैकेंसी है ए आई एयरपोर्ट सर्विस लिमिटेड। ये एक गवर्नमेंट की सर्विस है और यहाँ पर जो भी कैंडिडेट अप्लाई करेंगे इसकी जॉब लगेगी एक तरह की पोर्टल्स पे, एयरपोर्ट में आपकी जॉब लगेगी और एयरपोर्ट में जो भी पोस्ट वाइज वैकेंसी रिलीज़ की गई है उस पोस्ट वाइज आपको यहाँ पर अलग अलग फील्ड में काम करना पड़ेगा। अब ये क्या चीज़ है, क्या काम करना पड़ेगा एयरपोर्ट में, हम वैकेंसीज की नोटिफिकेशन वाइज डिस्कस करेंगे। सो, ये है आपका official notification A I airport service limited, Air India air transport service limited है और इसका हेडक्वार्टर हमेशा आईजीआई एयरपोर्ट यानी कि इंदिरा गांधी इंटरनेशनल जो न्यू दिल्ली में बेस्ड है उसी का हेडक्वार्टर यहाँ पे पड़ता है अप्लाई करने के लिए। ये जो वैकेंसीज है यार वॉक इन इंटरव्यूज़ के थ्रू सिलेक्शंस होता है और आपका जो एयरपोर्ट लगेगा वो राजकोट, देखो राजकोट में एयरपोर्ट है, राजकोट आपका रिक्रूटमेंट एक्सरसाइज एट राजकोट जो कि हीरासार राजकोट पड़ता है आपका गुजरात में, तो यहीं पर आपकी पोस्टिंग होगी अलग अलग बेस पे। देख सकते हैं यहीं से वैकेंसी एक एयरपोर्ट में वैकेंसी निकाली गई है। पोस्ट सबसे पहले देख लो, डिप्टी मैनेजर की वैकेंसी है, deputy officer, junior officer technical में, जूनियर कस्टमर सर्विस एग्जीक्यूटिव, उसके बाद कस्टमर सर्विस एग्जीक्यूटिव, देन आपकी junior customer service executive, ramp service executive, उसके बाद रैंप सर्विस एग्जीक्यूटिव, देन आपका utility agent cum ramp driver, उसके बाद हैंडीमैन की पोस्ट है एंड हैंडी वीमेन की पोस्ट है। जितने भी आप देख सकते हैं एक से लेकर छः तक आपकी जो रहेगी पोस्टें, उसकी जो वॉक इन इंटरव्यूज़ की जो डेट है गाइस, वो आपका रखा गया है 30 अक्टूबर 2023 और 31 अक्टूबर 2023। टाइम आपका साढ़े नौ बजे से लेकर साढ़े बारह बजे के बीच में होगी और सात से लेकर आपकी ग्यारह तक जो भी पोस्टें हैं आपकी, इसकी इंटरव्यू एक नवंबर और दो नवंबर को कंडक्ट कराई जाएगी एंड तीन नवंबर को, यानी कि एक दो तीन लगातार आपकी वॉक इन इंटरव्यूज होगी। इसमें से जो भी जैसे इंजीनियरिंग एंड मेंटेनेंस हो गया, वर्कशॉप्स हो गया, in front of Rajkot international airport Hisar जो राजकोट गुजरात में, यहीं पर आपको काम करना पड़ेगा। क्या काम है? मेंटेनेंस में आपको काम दिया जाएगा जो कि इंजीनियरिंग मेंटेनेंस का होता है। ज़्यादातर कैंडिडेट को काम मिलता है ना वर्कशॉप्स मिलता है, क्योंकि वर्कशॉप में जो भी सात से लेकर जितने भी कैंडिडेट हैं आपका ग्यारह से लेकर सात से लेकर जो ग्यारह तक पोस्ट है वो सभी कैंडिडेट को लगभग लगभग आपकी वर्कशॉप में काम मिलेगी। मेंटेनेंस में मिल सकती है ITI वालों को मेंटेनेंस में, और यहाँ पर कुछ जो डिग्री वालों के लिए उसको इंजीनियरिंग मेंटेनेंस में जॉब मिलेगी। यही आपका वॉक इन इंटरव्यूज़ का स्थान है, यहीं पर आपको इंटरव्यू देने जाना होगा। पोस्ट देखो कि ऑल इंडिया के कैंडिडेट अप्लाई करता है, चाहे मेल हो फीमेल हो, सभी अप्लाई कर सकते हैं। और ये जो बेस्ड है आपका एक तरह की कॉन्ट्रैक्ट बेस पे है, जॉब तो है भैया बट कॉन्ट्रैक्ट बेस पे जॉब है। कितनी तरफ की होगी, एफटीसी बोलते हैं इसको, यानी कि फिक्स टर्म कॉन्ट्रैक्ट, जो कि तीन साल का होगा। और ये फिक्स टर्म कॉन्ट्रैक्ट होता है तीन साल होगी। उसके बाद होता है कि एफटीसी, एफटीए, इस तरह करके अगर इंक्रीजमेंट लगती है तो कर सकते हैं, नहीं तो डायरेक्टली आपको तीन साल के बाद यहाँ से एक सर्टिफिकेट देके निकाल दिया जाता है। लेकिन सैलरी अच्छी खासी यहाँ पर मिल रही है। अब बात करते हैं क्या पोस्ट है, उसके वाइज क्या क्वालिफिकेशंस होगी। फर्स्ट ऑफ ऑल जो पोस्ट निकाली गई है डिप्टी मैनेजर में, उसमें ग्रेजुएट मांगी गई है, बट इसमें एक्सपीरियंस है ही, क्योंकि एज के साथ सैलरी भी ज़्यादा है, तो अप्रॉक्सीमेटली पैंतालीस हज़ार की एक्सपीरियंस, पैंतालीस हज़ार तक सैलरी मिलेगी और चार साल की आपके पास एक्सपीरियंस यहाँ पर मात्र मांगी गई है। चलो ज़्यादा नहीं है। उसके बाद डिप्टी ऑफिसर में वैकेंसी है, बत्तीस हज़ार दो सौ सैलरी मिलेगी। यहाँ पर आपके पास ग्रेजुएट चाहिए, प्लस अधिक से ज़्यादा ज़्यादा एक्सपीरियंस यहाँ पर रिलीज़ की गई है। ये ज़्यादा ईयर की एक्सपीरियंस पे फोकस मत करना है, जो मिनिमम एक्सपीरियंस है उस पर ध्यान देना, क्योंकि इसके पास क्या है आपके पास। नेक्स्ट वैकेंसी रिलीज़ की गई है आपके पास जूनियर ऑफिसर टेक्निकल की। यहाँ पर फुल टाइम की bachelor engineering, mechanical, automobile, production, electrical या फिर इलेक्ट्रिकल इलेक्ट्रॉनिक्स में आपने इंजीनियरिंग कर रखी है तो बिल्कुल आप अप्लाई कर सकते हैं और अट्ठाईस हज़ार दो सौ सैलरी आपको मिलेगी। अदरवाइज एज में रिलैक्सेशन सभी कैंडिडेट को मिलेगी। नेक्स्ट रिक्रूटमेंट है आपकी सर्विस रैंप सर्विस एग्जीक्यूटिव के लिए। ध्यान रखना गाइस, क्योंकि ये सब में आपके पास एक्सपीरियंस नहीं मांगा जाता है। ओके, तो इस पे फोकस करें कि क्या चीज़ आपके पास होनी चाहिए। थ्री ईयर की Diploma है मैकेनिकल इंजीनियरिंग, इलेक्ट्रिकल प्रोडक्शंस या फिर इलेक्ट्रॉनिक्स एंड ऑटोमोबाइल इंजीनियरिंग में आप अप्लाई कर सकते हैं। याद रखना जो भी Diploma के स्टूडेंट है ये ब्रांच देख लें, ये सब ब्रांच वाले एलिजिबल हैं। अदरवाइज आपने ITI कर रखी है तो ITI चलेगा। ITI with N C V T V T, यानी कि मतलब ITI प्लस जो एन सी वी टी होता है, इसका मतलब होता है ITI प्लस एन ए सी, यानी कि नेशनल अप्रेंटिसशिप सर्टिफिकेट। तो जो अप्रेंटिसशिप ITI करके जो अप्रेंटिसशिप किया है वो सब के लिए बहुत अच्छी खासी है, क्योंकि विदाउट एनी एक्सपीरियंस वाले, विदाउट एनी अप्रेंटिसशिप वाला कैंडिडेट अप्लाई नहीं कर सकता। यहाँ पर अप्रेंटिसशिप कंपलसरी है, थ्री ईयर की मांगी गई है, तो ITI टू ईयर और एनसीवीटी एक साल, तीन थ्री ईयर। देन आपका मोटर मैकेनिक, अब देखना ट्रेड देखना, आ, motor vehicle auto electrical apply कर सकता है, air conditioner R N A C, diesel mechanic, bench fitter, welder, यहाँ पर welder ITI with N A C और एक सर्टिफिकेट होता है जो कि वेल्डर के लिए होता है। ओके, तो जो ट्रेड का मैंने अभी नाम लिया है वो सारे ट्रेड यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। और कई सारे एंड होता है, जैसे कि आपके पास मोटर व्हीकल है तो उसका ड्राइविंग लाइसेंस होना बेहद ही ज़रूरी है, जो मोटर व्हीकल ट्रेड से है। चौबीस हज़ार छः सौ चालीस रुपये सैलरी मिलेगी। और यहाँ पर जो आपकी सैलरी एक्सपीरियंस मांगी गई है, must have four year experience in maintenance and operation ramp executive जो आपकी होनी चाहिए, या फिर मेंटेनेंस में आपने काम कर रखी है फोर ईयर में तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं। नेक्स्ट रिक्रूटमेंट फिर से निकाली गई है रैंप सर्विस एग्जीक्यूटिव की, तो यहाँ पर आपकी जो होगी थ्री ईयर की diploma mechanical electrical electronic productions या फिर ऑटोमोबाइल इंजीनियरिंग, ITI चाहिए। यहाँ पर भी सेम आपका रहेगा मोटर व्हीकल ऑटो इलेक्ट्रिकल या फिर आपका air conditioning R N A C, diesel mechanic और बेंच फिटर। तो ये चार ट्रेड मोस्टली रिलीज़ की गई है। सैलरी यहाँ पर देखो तेईस हज़ार छः सौ चालीस रुपये आपको सैलरी मिलेगी। यहाँ पर मोटर व्हीकल का सिर्फ लाइसेंस होना ज़रूरी है और प्रेफरेंस मिलेगी लोकल लैंग्वेज वालों के लिए। कोई भी एक्सपीरियंस यहाँ पर नहीं मांगी गई है, बिल्कुल फ्रेशर कैंडिडेट अप्लाई कर सकता है, ध्यान रखना इस पोस्ट में रैंप सर्विस एग्जीक्यूटिव में। तो ये कमेंट मत करना एक्सपीरियंस चाहिए, इस पोस्ट के लिए कोई भी एक्सपीरियंस नहीं चाहिए। तेईस हज़ार छः सौ चालीस रुपये सैलरी और अठारह से अट्ठाईस साल एज लिमिट है, एक्सपीरियंस ऊपर वाले में चलेगा। Okay, utility cum ramp driver, यहाँ पर भी टेंथ पास के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं और एच एम बी की लाइसेंस मांगी गई है, बीस हज़ार एक सौ तीस रुपये सैलरी मिलेगी। फिर आपका है सीनियर कस्टमर एग्जीक्यूटिव में, यहाँ पर आपके पास फाइव ईयर की एक्सपीरियंस चाहिए प्लस टेन क्योंकि ग्रेजुएट मांगी गई है, चौबीस हज़ार छः सौ चालीस रुपये सैलरी मिलेगी। देन आपका कस्टमर सर्विस एग्जीक्यूटिव में यहाँ पर भी ग्रेजुएशन चाहिए और यहाँ पर आपकी तेईस हज़ार छः सौ चालीस रुपये सैलरी मिलेगी। उसके बाद फिर से आपका जूनियर कस्टमर सर्विस एग्जीक्यूटिव में यहाँ पे ट्वेल्थ पास मांगी गई है और बीस हज़ार एक सौ तीस रुपये यहाँ पर सैलरी मिलेगी। जो भी कैंडिडेट हैं जो कि लोकल लैंग्वेज है, लोकल लैंग्वेज आपका जैसे कि गुजराती है, अगर आप गुजराती लिखना पढ़ना आता है तो आपको प्रेफरेंस मिलेगी, याद रखना। ओके, बट इसमें क्या है कि आपको ज़रूरी मांग दिया गया है, आपकी लैंग्वेज ज़रूरी होनी चाहिए। हैंडी वीमेन या फिर हैंडी मैन के लिए ओनली टेंथ पास के कैंडिडेट अप्लाई कर सकता है, बट मस्ट आपको इंग्लिश लैंग्वेज आनी चाहिए और लोकल लैंग्वेज जो है हिंदी, लोकल लैंग्वेज और हिंदी ये दोनों आनी चाहिए। सत्रह हज़ार आठ सौ पचास रुपये आपको सैलरी प्रोवाइड की जाएगी।
तो ये रही आपकी salary structure. Walk in interviews के थ्रू सिलेक्शंस होगा। डेट मैंने बता दिया है कि कब आपको विजिट करना है और वॉक इन इंटरव्यूज़ के लिए first October two thousand twenty three walk in interviews जो आपके जब आपके जाना होगा, आपको डिमांड ड्राफ्ट बनाना होगा फाइव हंड्रेड, पाँच सौ रुपये का, क्योंकि एयरपोर्ट में जब भी वैकेंसीज निकलती है तो पाँच सौ रुपये का डिमांड ड्राफ्ट बनाना होता है। जब आप फॉर्म फिलअप करके जाओ तो डिमांड ड्राफ्ट लेकर जाना है। ओके, तो ये रही फॉर्म, फॉर्म आप देख सकते हैं। जब आप जाइएगा इंटरव्यूज़ के लिए, जिस दिन बुलाया गया उस दिन आपको ये फॉर्म और ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स एंड जेरोक्स की डॉक्यूमेंट्स, साथ में आपकी जो आपका डिग्री है उसकी आपको लेकर जाना होगा वहाँ पे, तभी आप एलिजिबल हो पाओगे इंटरव्यूज़ के लिए। ओके गाइस, तो वैसे तो ऑल इंडिया के कैंडिडेट जा सकते हैं, बट जो भी कैंडिडेट एलिजिबल हैं, इंटरेस्टेड हैं, नज़दीक में है, वही जाएँ तो बेहतर होगा। तो होपफुली यही बतानी थी। वीडियो कैसी लगी ज़रूर बताइएगा, यूजफुल लगी हो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।